इस सवाल में आप देख रहे हैं कि एक सेट स्क्वायर साठ पर एक पैंतालीस पर लग रहा है तो साठ पैंतालीस से सौ पाँच डिग्री इसका आंसर होगा। सवाल आगे देख रहे हैं कि सेट स्क्वायर से हम लोग पंद्रह का मल्टीपल एंगल बना सकते हैं। इसके बाद देख रहे हैं कि मिनी ड्राफ्टर से हम लोग प्रपोज किसमें काम करेंगे, तो कंपास का काम करेंगे। मिनी ड्राफ्टर में जो है इसका प्रपोज कंपास का एक्सेप्ट हम लोग कर सकते हैं। सवाल आगे कर रहा है mini drafter serve purpose of everything except, तो इसका आंसर डी वाला कंपास होगा। ये भली बात ही समझ लीजिए, ये ड्राफ्टिंग मशीन बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आपको सवाल अगले स्क्रीन पर आ रहा है, कह रहा है the combination of the T square the following of the angle can be drawn stated. तो हम लोग जो है इसमें कौन कौन एक्सेप्ट जो है नहीं खींच सकते हैं, पच्चीस का नहीं खींच सकते हैं, बाकी पंद्रह का खींच सकते हैं, पैंतालीस एक सौ पाँच का। इसमें से पच्चीस का नहीं खींचा सकता। Which of the following the compass use to drawn of the large circle, large circle इसमें आंसर ए वाला होगा। Which of the following compass is use to draw a small size circle, तो इसमें आंसर ड्रॉप के द्वारा होगा। The designation of the sheet of the पाँच सौ चौरानवे उनसाठ सैंतालीस किसका है, तो ए वन का है। ये ट्रिमटेड साइज है, ट्रिमटेड साइज छः प्रकार के हैं, सात छः याद रखना है आपको। इसके सवाल कर रहा है which the following of the soft, सबसे सॉफ्ट पेंसिल है सेवन बी, इसमें सबसे सॉफ्ट पेंसिल है टू बी है। तो इसमें कह रहा है which the following the high lighted pencil, lighted pencil आपका एच है, ये जो है सबसे लाइटेड होगा तो सेवन जो है नाइन बी हो, नाइन एच होता है। कह रहा which of the following of the not use of the fixed drawing sheet on the board, drawing sheet पर बोर्ड किसका नहीं यूज करता, थ्रेड का, थ्रेड का इसमें ड्राइंग शीट नहीं है, इसमें बाकी सब चीज़ तीनों यूज होता है तो थ्रेड का इस्तेमाल नहीं होगा। कह रहा which is the most important tools use in the drawing, तो इसमें आंसर पेंसिल है। सवाल आगे कह रहा which is the drawing tools of the use the remove necessary, necessary द्वारा, इरेजर के द्वारा नेसेसरी हम लोग मिटाते हैं, तो इरेजर इसका आंसर हो गया। और ये आंसर आप देख रहे हैं इरेजर आपको कंप्लीट याद रखना है। ड्राइंग टूल्स कर रहा है, drawing tools is the specific by the B I what is the measurement of the A three, A three का मेजरमेंट दो सौ संतानवे चार सौ बीस है, ये आंसर आपका सी वाला होगा, दो सौ संतानवे तो चार सौ बीस में याद रखना है। इसके बाद सवाल आपको देख रहे हैं, ये वाला सवाल है, तो ये आप देख रहे हैं एक रखा हुआ है, ये पैंतालीस का इधर रखा हुआ, उधर का साठ रखा हुआ, तो साठ पैंतालीस कितना हो गया, तो एक सौ पाँच हो गया। ये आपके दिमाग में रखना है, ये साठ वाला था, ऊपर से पैंतालीस लगा दिया तो एक सौ पाँच डिग्री इसका आंसर होगा। ये आप कंप्लीटली समझ लीजिए। तो इस तरह से है, ये सेट स्क्वायर से पंद्रह का मल्टीपल बनता है। कह रहा है कि सात सौ एम एम ब्लेड लेंथ का स्पेसिफिक टी स्क्वायर कौन सा है, सात सौ एम एम वाला टी स्क्वायर क्या नाम है, तो उसका टी टू नाम है। टी जीरो सबसे पंद्रह सौ होता है, टी वन आपका एक हज़ार हो गया, टी टू आपको सात सौ हो गया, टी थ्री पाँच सौ हो गया, इनका सर टी टू होगा। ये कम्प्लीटली है, चारों को याद रखना है अच्छे से दिमाग में। सवाल आगे कह रहा है कि ये आप देखिए, कह रहा है कि आपको टी स्क्वायर का specific T three, T three आपको सात सौ वाला ये कंप्लीट है, आपको दिमाग में रखना। What is the shape of the set square, set square triangular होता है, सेट स्क्वायर माने दोनों त्रिभुज होता है, तो इसमें ट्रिंगुलर का ऑप्शन आपको चुनना है, ट्रिंगुलर सही आंसर होगा, ये दिमाग में रखना है।
तो ये ट्रिंगुलर आपका सही आंसर हो गया। सवाल नंबर आगे कह रहा है is the pencil use the letter, letter में किसका यूज करते हैं, एच का। ऐसे हम लोग एच का ज़्यादा इस्तेमाल कर लेटर में, और स्केचिंग फेचिंग में है तो एच भी है, तो एच भी, भी सही है, ये दिमाग में आपको रखना है। They are the many type of the pencil the level the which the suitable types of the selected for the specific work. Specific work के लिए किसका उपयोग किया जाता है, तो एच टू एच का, टू एच और थ्री एच का इस्तेमाल करता है। ऑप्शन ए वाला आंसर होगा, पहल का ऑप्शन होगा। तो यह स्पेसिफिक वर्क के लिए हम लोग टू एच और थ्री एच का इस्तेमाल करते हैं, ए का ऑप्शन होगा, आप इसी को दिमाग में रखना है। तो ये टू एच और थ्री एच आंसर आपको कंप्लीट हो गया। अब सवाल आगे हम बढ़ रहे हैं, अगला स्क्रीन पर सवाल आ रहा है, कह रहा है कि which tools are the use for the making of the of the interval पंद्रह, पंद्रह डी का मल्टीपल कौन बनाएगा, सेट स्क्वायर। पंद्रह तीस पैंतालीस सब सेट स्क्वायर से बनाएगा। Which is the angle between the stock and blade, T square, तो नब्बे डिग्री इसका आंसर होगा। ये दोनों का एंगल के बीच में नब्बे स्क्वायर आता है स्टॉक और ब्लेड के बीच में। सवाल आगे कह रहा है कि which the tool is making the angle पंद्रह का मल्टीपल किससे बनाएंगे, तो टी स्क्वायर से। टी स्क्वायर लगा करके पंद्रह का मल्टीपल जो हम लोग है ये बनाएंगे, इसका आंसर सेट स्क्वायर होगा। तो ये सेट स्क्वायर इसका कंप्लीट दिमाग में रखना है। तो ये हमारा सेट स्क्वायर का मल्टीपल होगा, ये दिमाग में रखिए। एंगल तो पंद्रह एंगल ड्राइंग, तो ये आपको कंप्लीट दिमाग में रखना है, अन्यथा <clears throat> ये मिस्टेक हो सकता है। उसका what is the angle between the stock and the blade, T square, T square blade stock के बीच में नब्बे डिग्री रहता है। ये कंप्लीटली पीछे रिवाज हो चुका है। Which pencil use for the free hand sketching, free hand sketching हम लोग एच बी पेंसिल से इस्तेमाल करते हैं। ये दिमाग में रखना है कि फ्री हैंड स्केचिंग जो हम लोग काम करेंगे ये एच बी पेंसिल से इस्तेमाल करेंगे। एच बी जो ऑप्शन रहेगा उसमें चुनना है, तो ये ऑप्शन आपको देखना है, इसमें एच बी ऑप्शन है, यही चुनाएगा। करें in the drawing of the drawing sheet in instead of the unit T square set square of protractor all three tools से, यानी T square set square of protractor के साथ किसमें रहेगा, तो ड्राफ्टिंग मशीन में रहेगा। मिनी ड्राफ्टिंग मशीन इसमें चुनना है ऑप्शन। तो कहीं भी आपको चार ऑप्शन में से मिनी ड्राफ्टिंग रहेगा उसी में रहता है, लगा हुआ रहता है। तो टी स्क्वायर सेट स्क्वायर और प्रोटेक्टर किसमें लगा रहता है, मिनी ड्राफ्टिंग मशीन में लगता है। ऑप्शन थ्री होगा, सी वाला आपका जवाब होगा। इसके बाद सवाल नंबर हम आगे देख रहे हैं, करें in the drawing of the drawing sheet of the instead of the using the T square set square, तो आप समझ गए। Four type of the semi auto automatic pencil lead of the level, तो इसमें answer zero point five M M होगा, ये आंसर सही है। इसके बाद कर which the following line is the drawn with the help of the French curve, French curve से हम लोग कर्व लाइन खींचते हैं, कर्व इसका आंसर होगा। ड्राइंग पेंसिल मेड ऑफ, ये कार्बन का बना हुआ रहता है, तो ये आपको दिमाग में रखा कार्बन का। करा which the following pencil is soft pencil, सबसे सॉफ्ट पेंसिल कौन है, सेवन बी। जैसे जैसे नीचे आएंगे यह सॉफ्ट की कमी होती जाएगी। तो इस तरह से drawing pencil of made carbon का बना रहता है। Which the following of the pencil of the soft pencil seven B इसका आंसर सही है। Which is the which line can be the drawn with T square, T square मतलब क्या, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल दोनों खींचेंगे, यानी हॉरिजॉन्टल वर्टिकल भी इसका ऑप्शन सी वाला होगा, बोथ यानी दोनों। इसे भी अच्छा से कंप्लीट दिमाग में रखना है।
और सवाल आगे कह रहा है, हम लोग कह रहा है which the line can be the drawn with T square, T square से हम लोग दोनों लाइन खींच सकते हैं, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल भी। कह रहा है T square named according to length और ब्लेड के अनुसार टी स्क्वायर का नाम है, और इसी लेंथ ब्लेड के अनुसार चार भाग, चार प्रकार के टी स्क्वायर डायमेंशन फिक्स किया गया है। इस तरह से कह रहा है what are the angle of the set square, set angle कितना है पैंतालीस पैंतालीस और तीस साठ है एंगल, तो तीस साठ एंगल हो गया, पैंतालीस पैंतालीस हो गया, ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा, तो यही दिमाग में रखना है। What is the hardest grade pencil, सबसे हार्ड पेंसिल नाइन एच है, ये दिमाग में रखना, सबसे सॉफ्ट है सेवन बी, तो इसमें नाइन एच वाला आंसर हो जाएगा। सवाल आगे कर रहा है which is the general shape of the protractor, protractor semi protractor होता है, आधा चांद होता है, इसलिए सेमी सर्कुलर इसका है, तो प्रोटेक्टर सेमी सर्कुलर में रहता है, ये भी दिमाग में रखना है। Drawing board made of drawing मजेस्टाइट्स का बना रहता है, तो मोसो।